आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारा आज का क्वेश्चन क्या है? In an dash organ pipe both odd and even harmonics are present. तो पहले तो हम इसका डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं, ठीक है, फिर समझते हैं कि आंसर कैसे आया। इसका आंसर है ओपन Organ pipe. अब एक ओपन Organ pipe में ऑड और इवन दोनों फ्रीक्वेंसीज कैसे प्रेजेंट होती हैं, पहले डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं एंड इसके बाद हम लोग कोशिश करेंगे तो इसका वो भी देख लेंगे, इसका फॉर्मूला जिससे हम लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं एग्जैक्टली, ठीक है। तो ये एक ओपन Organ pipe है जो दोनों साइड से ओपन है। हमें पता है अगर ये ओपन Organ pipe है इसका मतलब इसके दोनों एंड्स पे क्या होने चाहिए, एंटी नोड्स होने चाहिए। तो अगर मैं एक साउंड वेव बनाऊं जिसके अंदर है तो साउंड वेव ऐसी कुछ बन सकती है सबसे पहली और पॉसिबल। अगर मैं इसको ऐसे कंप्लीट करूं, ठीक है, कुछ ऐसी वेव बनेगी। अब नोटिस करो इस वेव को कंप्लीट होने में ये वेव कहाँ कंप्लीट हुई, अभी ये इसका मिड पार्ट है, ठीक है, देख सकते हो ये वेव का कितना हिस्सा इसके अंदर दिख रहा है, इस वेव का हमें कितना हिस्सा इसके अंदर दिख रहा है। ये अगर इसकी पूरी लेंथ एल है तो ये जो लेंथ है ना ये सिंपली लैम्डा बाई टू के बराबर आ रही है। सोचो ज़रा, लैम्डा बाई टू है कि नहीं, देख लो यहाँ से लेके इसको ऐसे फोर पार्ट्स में बांट लो, तो ये एक, फिर ये दो, फिर ये तीन, फिर ये चार, हो गई ना वेव कंप्लीट। ये एक वेव कंप्लीट हो गई, ध्यान रखना। तो यहाँ से एल की वैल्यू लैम्डा बाई टू आ रही है, ठीक है। और डायग्राम्स देखते हैं, ठीक है, दो तीन डायग्राम्स देखते हैं, क्लियर हो जाएंगी चीज़ें। मुझे बेसिकली दोनों एंड्स पे क्या रखना है, ओपन रखने हैं ना, ओपन साइड ही एंटी नोड्स रखने हैं। तो दूसरा वाला केस कैसा हो सकता है, कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है। अब इसमें भी ध्यान से देखो, one by fourth, one by fourth, one by fourth, one by fourth, complete cycle हो गई। देखो एक एंटी नोड से अगले एंटी नोड तक, यही तो होता है ना कंप्लीट वेवलेंथ। तो इसमें क्या हो गया, एल की वैल्यू क्या हो गई, two times L by two हो गई। समझ रहे हो? I hope इतनी बातें इमेजिन होने लग गई होंगी डायग्राम्स को देख के। तो सिमिलरली अगर ऐसे हम लोग किसी एनथ पार्ट पॉइंट को देखें तो उसमें क्या बनता है, एन लैम्डा बाई टू बन जाता है। अब नोटिस करो इसमें lambda by two, two lambda by two, three lambda by two, यानी कि एन जो है इसकी कोई भी वैल्यू डाल दो नेचुरल नंबर में से, वो इसके अंदर एग्जिस्ट करेगा। इसका मतलब एन की ऑड वैल्यूज भी इसके अंदर एग्जिस्ट करने वाली हैं, मतलब इसके अंदर ऑड वैल्यूज भी देखने को मिलेंगी और इवन वैल्यूज भी देखने को मिलेंगी। एग्जाम्पल के लिए ये जो है ये ऑड हार्मोनिक है, राइट, वन हार्मोनिक, लेकिन ये वाला क्या है, ये इवन हार्मोनिक है, सेकेंड हार्मोनिक, ठीक है, दिख रहा है। तो ये तो क्लियर हो गया कि ओपन Organ pipe में क्या होता है, पर क्लोज्ड में ऐसा क्यों नहीं होता, इसको भी देखने की कोशिश करते हैं। तो देखो क्लोज्ड Organ pipe क्या होता है, वो एक साइड से क्लोज्ड होता है, ठीक है।
कंसिडर करते हैं ये इस साइड से क्लोज्ड है पर दूसरे साइड से ओपन है। अगर दूसरे साइड से ओपन है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस साइड एक एंटी नोड चाहिए, पर इस साइड मुझे क्या चाहिए, एक नोड चाहिए। तो नोड ऐसे बनता है, तो सबसे सिंपलेस्ट तो यही बनेगा, ठीक है, ऐसा मान लो, ठीक है। अब देखो इसको एक कंप्लीट वेव बनाने के लिए कितना और लंबा बनाना पड़ेगा मुझे, सोचो मैं एक बार बना के दिखाता हूँ। ये हाफ वेव हुई, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ तक, क्या समझे, ये वेव का वन बाय फोर्थ हिस्सा दिखाई दे रहा है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, एल की वैल्यू लैम्डा बाय फोर के बराबर है। हो रही होगी बात इमेजिन, क्योंकि ये one by four, one by four, one by four, one by four ऐसे करके बन रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगला भी बना के देख लेते हैं, क्या पता अगले वाले में हमें कोई और हार्मोनिक देखने को मिले, ठीक है। फिर से ये वाला साइड बंद है, हमें क्या करना है इस साइड, तो ये क्या होगा, ये बेसिकली कुछ ऐसा हो जाएगा। अब ये कितना हिस्सा है, अब ध्यान से देखो, मैं इसको कंप्लीट करता हूँ, हुआ कंप्लीट वेव। देखो ये अब वेव कुछ यहाँ तक इसमें थी और इसके आगे हमने की, और अब ये वेवलेंथ पूरी कंप्लीट हुई, तो बेसिकली ये वेव के तीन हिस्से इसके अंदर दिख रहे हैं, तो बेसिकली बोल सकता हूँ ना एल की value three lambda by four type का है, समझ रहे हो, एल बाई फोर यहाँ तक, एल बाई फोर, फिर एल बाई फोर, फिर एल बाई फोर, फिर एल बाई फोर, ठीक है, इस तरीके से। तो एल की वैल्यू अगली आ गई थ्री एल बाई फोर। तो इसका अगर मैं जनरल फार्मूला बनाऊं तो एल की वैल्यू आ जाएगी ना two N minus one lambda by four, समझ रहे हो। हर बार ये यहाँ पे एक ऑड मल्टीपल ही देखने को मिल रहा है, इसका मतलब इसके अंदर सिर्फ ऑड harmonics प्रेजेंट है, इवन harmonics तो है ही नहीं। ओके, तो इतनी बात अगर हम लोग समझ सकते हैं ना, तो इससे हम लोग बोल सकते हैं कि ओपन Organ pipes में ही दोनों harmonics प्रेजेंट हैं और क्लोज्ड वालों में दोनों प्रेजेंट नहीं होते। ओके, तो आई होप ये भी क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।